दोस्तों योगर आप अपने WhatsApp के एप पर किसी कारण से पासवर्ड नहीं लगा सकते हैं लेकिन दोस्तों आप अपने WhatsApp के किसी एक Friend की चैट पर पासवर्ड लगाना चाहते हैं ताकि जब भी आपका कोई Mobile ले और Mobile ले करके आपके WhatsApp को Own करके आपके उस Friend की चैट को Open करें जिस Friend की चैट को आप हाइड करना चाहते हैं छिपाना चाहते हैं तो दोस्तों वहाँ पर पासवर्ड आ जाए और बहा बंदा आपके उस Friend की चैट को Open ना कर पाए तो दोस्तो बने रहेगी मेरे साथ इस वीडियो कहनते तक क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके इस तरह से अपने WhatsApp के किसी एक फ्रेंड की चैट पर पासवर्ड लगा सकते ही नमस्कार दोस्तो मैं मंदीर सर्मा आपका आटेक में स्वागत करता हूँ तो दोस्तो यदि आप अपने WhatsApp के किसी एक फ्रेंड की चैट पर पासवर्ड लगाना चाहते हैं तो इसके लिए दोस्तो आपको एक थर्ड पार्टी अप का यूज करना होगा जिसका लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा आप वीडियो के description में जाकर उस लिंक पर click करके अपने mobile में उस app को install कर लेजिए अप दोस्तो उसमें कुछ setting आपको करनी होगी उन setting को हम कैसे कर सकते हैं यह जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे mobile की screen पर mobile की screen पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आप से एक बात जरूर कहना चाहूंगा यदि आप इस channel पर पहली बार आए हैं तो इस channel को नीचे लाल वाले subscribe बटन पर click करके subscribe जरूर करें और bell icon दबाएकर all पर भी click कर दें तो चलिए दोस्तो जादे देना करते हुए जानते हैं कि हम कैसे अपने whatsapp के किसी एक friend की chat पर password लगा सकते हैं इसके लिए दोस्तो आपको open कर लेना है उस app को जिसका link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा दोस्तो यह app बिल्कुल safe है क्योंकि दोस्तो इसमें आपको अपने whatsapp की कोई भी detail नहीं देनी है यानि दोस्तो आपको जो whatsapp का personal data है वो बिल्कुल safe रहेगा इसमें आपको अपने whatsapp की कोई भी detail देने की ज़रूरत नहीं है तो दोस्तो जैसे ही आप इस app को open करेंगे तो आपके सामने इस तरह का interface खुल कर आ जाएगा अब दोस्तो इसमें आपको क्या करना है इसमें दोस्तो आपको अपना एक passcode बना लेना है यानि एक pin code आपको बना लेना है जैसे दोस्तों मैं अपना एक pin code यहाँ पर बना लेता हूँ दोस्तों pin code बनाने के बाद यहाँ पर अपना pin code डालने के बाद अगला एक page खुलेगा जिसमें आपको फिर से अपना यही pin डाल देना है इस तरह से तो दोस्तों जैसे ही आप दोबारा इसमें अपना passcode डालेंगे तो इस तरह का एक message आजाएगा जिसमें दोस्तों लिखा हुआएगा passcode recovery email यानि दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी एक email दे देनी है दोस्तों यदि आप इसमें email अपनी देते हैं तो आपको इसका एक फायदा मिलता है कि यदि आप भविश्य में कभी अपना यह passcode भूल जाते हैं तो आप उसे आसानी से फिर से forget कर सकते हैं यानि reset कर सकते हैं और यदि आप इसमें recovery email नहीं देते हैं और आप अपने passcode को भूल जाते हैं तो दोस्तों आप अपने इस passcode को forget कभी भी नहीं कर पाएंगे बिना recovery email के तो दोस्तों यदि आप इसमें अपनी email देना चाहते हैं तो दे सकते हैं और नहीं देना चाहते हैं तो आपको skip के option पर click कर देना है फिलाल दोस्तो मैं यहाँ पर skip के option पर click कर रहा हूँ दोस्तो जैसे ही आप skip के option पर click करेंगे या फिर दोस्तो आप यहाँ पर setup के option पर click करके अपनी email देंगे तो दोस्तो इस तरह का page आपके सामने खुल कर आ जाएगा जिसमें दोस्तों आपको क्या करना है आपको यहाँ पर enable के option पर click कर देना है इसमें दोस्तों आपको आजाना है सबसे नीचे सबसे नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ होगा locker for words chat app तो दोस्तों आपको इस पर click कर देना है क्लिक करके दोस्तों यहाँ पर इसे ओन कर देना है ओन करने के बाद आपको OK पर क्लिक कर देना है OK पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप इस तरह के पेज पर आ जाएंगे जिसमें आपको दोस्तों फिर से इनेवल के उप्सन पर क्लिक करना है और enable के option पर जैसे ही आप click करेंगे तो इस तरह का page आपके सामने आ जाएगा अब दोस्तो यदि आप अपने whatsapp की किसी chat पर password लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा इसके लिए दोस्तो आपको simply यहाँ पर plus के निसान पर click कर देना है दोस्तो जैसे ही आप plus के निसान पर click करेंगे तो इस तरह का page आजाएगा जिसमें दोस्तो आपको कहा जाएगा कि आप इसे खरीदिये या फिर दोस्तो यदि आप इसे खरीदिना नहीं चाहते हैं आपको क्या करना है आपको यह देखिए यहाँ पर upgrade for free के option पर आपको click कर देना है दोस्तो जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर दोस्तो आपको क्या करना होगा यहाँ पर दोस्तो आपको सबसे पहले अपने mobile में तीन एप को install करना होगा ये छोटे छोटे एप हैं 10-15 MB के आपको एप मिल जाएंगे तो आपको दोस्तो इन्हें इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद आप फिर इन्हें अनिस्टॉल भी कर सकते हैं दोस्तो मैं इन्हें इंस्टॉल कर लेता हूं जल्दी जल्दी आप भी इसी तरह से play store से इन्हें install कर लीजिए यहाँ पर install के option पर click करके तो दोस्तो जैसे ही आप इन तीनों app को install कर लेंगे अपने mobile में तो यहाँ पर यह देखिए नीचे upgrade successfully लिखा हुआ आ जाएगा तो दोस्तो आप आपको क्या करना है आपको simply यहीं पर click कर देना है यानि upgrade successfully के option पर click कर देना है जैसे ही आप इस पर click करेंगे और अपना passcode यहाँ पर डालेंगे तो आप इसी तरह के page पर आ जाएंगे जिसमें आपको फिर से यहाँ पर plus के निसान पर click कर देना है जैसे ही आप प्लस के निसान पर क्लिक करेंगे तो आप अपने WhatsApp पर आ जाएंगे दोस्तो WhatsApp पर आने के बाद अब यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर दोस्तो आपको उसे सलेट करना है जिसकी चैट पर आप पासवर्ड लगाना चाहते हैं जैसे दोस्तो मैं यहाँ पर इस चैट पर पासवर्ड लगाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा यानि इस फ्रेंड के नंबर पर मैं क्लिक करूँगा तो दोस्तो जैसे ही मैं यहाँ पर click करूँगा तो यह देखिए यहाँ पर यह number add हो जाएगा इसी तरह से दोस्तो आप और भी यदि आप और बंदों की chat पर password लगाना चाहते हैं तो आप उन्हें इसी तरह से select कर सकते हैं जैसे मैं यहाँ पर कर लेता हूँ तो यह देखिए दोस्तो मैंने कुछ अपने whatsapp के friend की chat पर password लगाया है जिने मैंने यहाँ पर select कर लिया है अब दोस्तो मैं अपने whatsapp पर जाकर देखता हूँ और इनकी chat को open करके देखता हूँ कि यहाँ पर password आएगा या फिर नहीं आएगा तो यह देखिए दोस्तो मैं आ चुका हूँ अपने WhatsApp पर WhatsApp पर आने के बाद दोस्तो जैसे ही मैं यहाँ पर यह देखिए अपने इस friend की chat पर click करूँगा तो यह देखिए यहाँ पर दोस्तो passcode आ जाएगा यानि दोस्तो जब तक मैं यहाँ पर यह passcode नहीं डालूँगा तो इसकी chat यहाँ पर open नहीं होगी तो दोस्तो इसी तरह से आप भी अपने WhatsApp के किसी भी friend की chat पर password लगा सकते हैं बिना WhatsApp के app पर password लगाए तो दोस्तो यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आयोगी दोस्तो वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करें share करें और comment करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी और दोस्तो यदि आपको कोई question मुझे पूछना हो